हलो फ्रेंज गॉड देविनिंग अभी हम आये हैं यहां पर खाने के लिए सिदी कॉर्णर रेस्टूरंट में पहले ऐसा था कि हमने एसा डिफैट किया था कि हम जाएंगे मानेक चौग और वहां पर जाके गाठ्या और यह सखाएंगे कि खुष्षत को यह मंदूर नहीं था और इसलिए हम सिदा यहां पर आये सिदी कॉर्णर में यह बो रेस्टूरंट है जहां पहली बाद में पहली बाद को लेकर आया था और हमने यहां बहुत काइन बिताया था उसके भाई ने फोन करकर केहरां परेशन पूझे यह पताने की जरुद नी थी थी कि कब पहुंचेगी कब पहुंचेगी तो यह सिंधा वो वो दिन वो रात आज भी मुझे याद है जब मैं इसे यहां लेकर आया था और यह महाशयवी इनकी वाइफ को सगय में यही पर लेकर आया थे यह वही यादगा रेस्टराइट है कितना खूश हो रहा है यह अभी दच रहा है यह रहा है वो पता ने कुसी चाहाँ पर इनोंने मंगवाया है तिजलर्स मंगवाई है और यह फिनिच अब अब आप पीर यह यह वह इनकी बहुत ही डरती है और उसके पारकवाली बच्ची है ना इस नंबर गवाशय नहीं है सबस्क्राइब करूश नहीं है तो भी हम जाएँ माने चोंग डिफिनिटली नेक्स टाम जाएंगे और मेरी तो भी इच्छा है अगर बारिश रुख जाए तो और ववापिस गाथिया खाने जाना है खाना खाके तो भी मुझे मेरी नानी लेकिन ये माने काने जाना है ला-ला ऑड़ा गाए ला-ला-ला कारा राम religious love लुप बाजप rate de यू रुष्ठी को चुला थे यू अब हे उ भुष्ठी, मैं हूए जुला रहestra सब समय सभा-माई की बास ने समय सभा-माई कारां पाफ भड़ी है, तू परस की बास निवाद्ट आपको प्लाद्ट करते हैं वो तो जो अवे पाद्ट या उव पीछे ना तो बाड़ी आपको लिए पिछी कीछ इसी कर फ्लाद्ट कि वो जगा मेरे यही बनी जा वो उस्का बैड है तो भई अभी अब बजा है एक तुनाइट अब रुष्टी उसकी मुमी के असिस्टंट बन चुकी है और दिपा अभी जा रही है यह रुद्र अभी शेक जो इसके भाई ने रखा हुआ है तो दिपा अभी वहाँ पे जा रही है और रुष्टी नहीं जा रही क्योंकि पढ़ना उसे बहुत बाकी है और मैं इसली नहीं जा रहा क्योंकि वृष्टी नहीं जा रही है तो वृष्टी के लिए मैं यहां पे हूँ आज अभी बारिष शुरू हुए है वृष्टी अभी बारिष हो रही है बर तो चलो नहाने चलते हैं अबी तरनाएंगी जो? अबी पढ़ा करने एंगे तो उपर से नहींगे फिर वापस नाने चाएँगे पड़ेगा इतना कष्ट में लेसे लेख लेख यह है च्रिकाज पहले के टाइम में बच्चे एथे अपने पेरेंट से चलो नहान चलते यह बारिष में तो ज renewed चेञ्यों कि विचार शब चेंचार नो झेल same day और आज है संडे और वित है सवाव बारा और दिन में भी लाइट करनी पड़ रहे है क्योंकि बाहर भॉत ही अंदेरा क्योंकि बारीश हो रहे है और आज मेरी नाने की जरह भी इच्छा नहीं हो रही है और शायद ना भी न आउ और दूसरी बात यह है कि आज में फोटोग्राफिय भी नहीं करवाँगा इसका मुख्य रिजन यह है कि बार काफी अंदेरा है और यह लाइट चालो है अगर यह में लाइट आफ कर देता हूं तो इतना अंदेरा हो जाएगा तो यहां पे फोटोग्राफिय करना मुश्किल नहीं नामू किया है क्योंकि इसमें पिक्सल जाजाएंगे अंदेरा बहुत होगा और लाइट भी यहां पे रखे ना तो पिक्टल बहुत जाजाएंगे तो प्रॉपर दिखाई नहीं दिता इसलिए यह अंदेर में पढ़ रही है अच्छा लग रहा है वेरी गल्स चलो अलेटीक सिदी बढ़ जाएंगे वेबाद